नमस्कार बच्चों आज हम ज लिखना सीखेंगे हिंदी का व्यंजन ज ज तो शुरू करते हैं तीसरी लाइन से शुरू करेंगे एक यू आकरिती बनाएंगे फिर छोटी सी लेटी हुई रेखा उपर जाओ नीचे जाओ और उपर एक बनादो एक छोटी रेखा तीसरी लाइन से शुरू करेंगे यू आकरिती लेटी हुई रेखा उपर नीचे और उपर लगादो एक लेटी हुई रेखा फिर से देखो यू आकरिती घुमाते हुए थोड़ी अंदर की तरफ लेके जानी है ध्यान रहे फिर यहां हम बनाएंगे छोटी सी लेटी हुई रेखा इसी को उपर ले जाएंगे नीचे लाएंगे बन जाएगी सीधी रेखा और उपर एक लेटी हुई रेखा फिर से देखो यू आकरिती अंदर घुमाओ लेटी रेखा सीधी रेखा और उपर एक और लेटी हुई रेखा यूआ कृती बनाते हुए शुरू करेंगे यूआ कृती थोड़ा अंदर की तरफ घुमाओ लेटी रेखा, सीधी रेखा और उपर एक और लेटी वी रेखा यूआ कृती अंदर को घुमाओ छोटी लेटी रेखा, उपर जाओ, नीचे आओ और उपर एक और छोटी रेखा तो ये बन गया हमारा व्यंजन ज और अब हम ज से जहाज का चित्र बनाएंगे ज जहाज तो चलो शुरू करते हैं पहले एक लंबी सी लेटी हुई रेखा बनाओ ऐसे अब दोनों तरफ से एक एक स्लैंटिंग लाइन अंदर की तरफ बनाएंगे और अब पानी की लहरें बनाएंगे उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे अब यहां हम बनाएंगे एक सीधी रेखा लेटी रेखा सीधी रेखा बीच में दो और सीधी रेखा उपर एक और छोटा सा डबबा बनाएंगे और इसके उपर एक बनाएंगे छोटा सा ज़ंडा वो कैसे बनाएंगे? छोटी सी सीधी रेखा बनाओ और दो स्लैंटिंग लाई मना के छोटा सा ज़ंडा बनाओ यह हमारा बन गया जहाज जहाज और अब हम नीचे सीक्वेंस में क से जह तक व्यांजनगीद गाते हुए लिखेंगे यह एक लाइन छोड़नी है इसलिए हमने एक काटा लगाया अगली लाइन से शुरू करेंगे क केला तोड़ा माली ने ख खीरा रखा थाली में ग गमले में फूल उगाना ग घड़ी सुनाई टिक टिक गाना ग कोग के बाद है आना अब आओ अगली लाइन में चर्चमत से हम खाना खाते चर्चाता लेकर धूप में जाते ज़ जहाज पानी में चलता और ये हो गया हमारा क से ज़ तक और अब हम मिलेंगे नई व्यंजन की लिखावट से नमस्कार